My study fit channel. दोस्तों प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams TGT PGT KVS NVS LT UGC NET में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूं। दोस्तों यह सीरीज नंबर 68 है। एंड दोस्तों Tournament से जितने भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चंस को इस वीडियो में दिया जा रहा है। यह वीडियो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि दोस्तों Tournament हर इंसान को समझ में नहीं आ पाता है। तो दोस्तों आज आप इस वीडियो में Tournament के सभी पार्ट को जान जाएंगे। जैसा कि दोस्तों Tournament के सभी चारों प्रकारों नॉकआउट, लीग और कॉम्बिनेशन एंड चैलेंज के बारे में मैं डिटेल में वीडियो बना चुकी हूँ। उस वीडियो को आप Tournament वाले Playlist में जाकर के देख सकते हैं। तो फिर इस MCQs को लगाएंगे तो आप आसानी से हर एक क्वेश्चन का आंसर दे लेंगे। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, प्रतियोगिताओं के प्रकार हैं knockout tournament, challenge tournament, league tournament, उपयुक्त सभी। जैसा कि दोस्तों Tournament चार प्रकार की होती हैं, नॉकआउट, लीग, कॉम्बिनेशन, चैलेंज। तो यहाँ पे उपयुक्त सभी सही हो जाएगा, सभी Tournament के प्रकार हैं। नेक्स्ट है मूलर एंडरसन पेबैक मेथड किस प्रकार के Tournament का उदाहरण है? तो दोस्तों यह Knock-out tournament का उदाहरण है, वो भी बैगनल वाइल्ड एलिमिनेशन Tournament का। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, Knock-out tournament. दोस्तों मूलर एंडरसन थे कहाँ के? मूलर थे इंग्लैंड के एक प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी, और सबसे पहले यह नॉकआउट में प्रयोग किया गया, इसलिए यह नॉकआउट का भाग माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतियोगिता कितने प्रकार की होती है? तो दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं प्रतियोगिता चार प्रकार की होती है। चार प्रकार के Tournament कौन कौन से होते हैं दोस्तों? नॉकआउट या एलिमिनेशन Tournament, दूसरा लीग या Roundrobin tournament, तीसरा कॉम्बिनेशन Tournament, चौथा चैलेंज Tournament. नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाई का संबंध है। बाई का संबंध किससे है दोस्तों? प्रतियोगिता यानी Tournament से है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। बाई क्यों दिया जाता है दोस्तों? कि जो भी मैच आरंभ किया जा रहा है वो शुरू से अंत तक टीमों की संख्या सामान्य जोड़े में बनी रहे, इसलिए बाई दिया जाता है। बाई ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है दोस्तों? Next power of two minus N.
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 11 टीमों की 11 टीमों की टीमों में बाई की संख्या क्या होगी? तो बाई ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है दोस्तों? Next power of two minus N. तो क्या हो जाएगा 11 टीमों के लिए नेक्स्ट पावर ऑफ टू आप कैसे निकालेंगे? तो दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, यानी दो दूना चार दूना आठ, यहाँ पे आठ ही हो जा रहा है, यानी ग्यारह से आपका जहां पे जस्ट अधिक हो जाएगा उस संख्या से वही आप रुक जाएंगे। दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, यानी कि चार बार आप दो से गुणा करेंगे, यानी कि टू की पावर फोर हो जाएगा, बराबर कितना हो जाएगा सोलह। सोलह में से ग्यारह आप निकाल देंगे, बचेगा कितना दोस्तों पांच, यानी कि कुल पांच बाई दिया जाएगा यदि टीमों की संख्या ग्यारह है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Knock-out tournament में नीचे के अर्ध में कितनी बाई दी जाएगी जब ग्यारह टीमें हैं? तो दोस्तों बाई ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है? सबसे पहले तो हम बाई निकालेंगे कि कुल बाई कितना दिया जाएगा जब ग्यारह टीमें हैं। तो अभी जस्ट मैं क्वेश्चन बताई हूँ, ग्यारह टीमों में बाई कितना दिया जाएगा पांच। ये तो हम जाएंगे कि कुल बाई पांच दिया जाएगा। अब इस पांच बाई को ऊपर नीचे हाफ में कैसे बांटेंगे? ऊपर नीचे हाफ में बांटने का सूत्र होता है दोस्तों, जब बाई सम आवे तो सूत्र होता है N B upon two. N B क्या होता है? कुल by, N B upon two. अगर बाई विषम आवे तो सूत्र होता है ऊपरी हाफ में होता है N B minus one upon two और निचले हाफ में होता है N B plus one upon two. तो कुल बाई हमारा पांच आया है, तो ऊपरी हाफ में क्या हो जाएगा N B minus one upon two, यानी कि पांच माइनस वन अपान टू यानी चार अपान टू, यानी दो बाई ऊपरी हाफ में दिया जाएगा और निचली हाफ में सूत्र क्या हो जाएगा N B plus one upon two, यानी कि पांच प्लस वन अपान टू यानी छह अपान टू, यानी कि कुल तीन बाई दिया जाएगा निचली हाफ में। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है दोस्तों कि Knock-out tournament में नीचे के अर्ध में कितनी बाई दी जाएगी जब ग्यारह टीमें हैं, तो कितनी बाई दी जाएगी? तीन बाई दिया जाएगा। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिरामिड Tournament का संबंध है। तो पिरामिड Tournament का संबंध किससे है दोस्तों? चैलेंज Tournament से। चैलेंज Tournament दो प्रकार का होता है, लैडर टाइप सीढ़ी प्रकार एंड दूसरा पिरामिड Tournament. पिरामिड Tournament का संबंध किससे है? Chalang tournament से। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, कई पिरामिडों को मिलाकर प्रतियोगिता का आयोजन किया जाता है और बीच में अच्छा खिलाड़ी होता है, यह कौन सी विधि होती है दोस्तों? तो यह विधि होती है आपका स्पाइडर वेब विधि, यानी कॉब वेब Tournament. जैसा कि दोस्तों चैलेंज Tournament दो प्रकार का होता है, लैडर प्रकार और पिरामिड प्रकार। पिरामिड प्रकार भी दो प्रकार का होता है, kings tournament and cobweb tournament. Cobweb tournament को स्पाइडर वेब विधि भी कहा जाता है। और स्पाइडर वेब विधि में होता क्या है दोस्तों कि खिलाड़ी को एक मकड़ी के जाले के समान चक्र के धागों पर स्थान दिया जाता है और अंदर के चक्र में जाने के लिए अपने चक्र के अन्य खिलाड़ियों को हराना पड़ता है, फिर अंदर प्रवेश करना होता है। इस तरह जो सबसे अंदर चक्र में पहुंच जाता है वही शीर्ष वरीयता प्राप्त यानी विजेता खिलाड़ी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि किस नॉकआउट पद्धति में पराजित टीम को दोबारा खेलने का अवसर दिया जाता है? किस में दिया जाता है दोस्तों दोबारा खेलने का अवसर? तो डबल नॉकआउट पद्धति में पराजित टीम को दोबारा खेलने का अवसर दिया जाता है। तो होता क्या है डबल नॉकआउट में दोस्तों कि सिंगल नॉकआउट यानी कि इसे प्रत्येक टीम दो बार पराजित होने पर ही Tournament से बाहर होती है डबल नॉकआउट में, जबकि सिंगल नॉकआउट में क्या होता है कि प्रत्येक टीम एक बार पराजित होने पर Tournament से बाहर हो जाता है, जबकि डबल नॉकआउट में प्रत्येक टीम दो बार पराजित होने पर ही Tournament से बाहर होता है। होता क्या है कि सिंगल नॉकआउट विजेता को वास्तविक विजेता तय करने के लिए कंसोलेशन Tournament के विजेता से खेलना पड़ता है। दोनों का नॉकआउट विजेता और कंसोलेशन विजेता का Tournament होगा और उसमें जो विजयी होगा वह वास्तविक विजेता कहलाएगा। इस प्रकार प्रत्येक टीम दो बार पराजित होने पर ही Tournament से बाहर होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि सभी टीमों को एक दूसरे के साथ खेलने का, सभी टीमों को एक दूसरे के साथ खेलना होता है किसमें दोस्तों? League tournament में। League tournament में प्रत्येक टीम को अन्य सभी टीमों के साथ खेलने का अवसर मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राउंड रॉबिन को दिया गया एक नाम है। तो दोस्तों किस Tournament को Roundrobin tournament भी कहा जाता है? League tournament को। League tournament को Roundrobin tournament भी कहा जाता है। एंड League tournament को एक और नाम दिया गया है दोस्तों, बर्गर सिस्टम भी बोला जाता है। तो League tournament को दो नामों से पुकारा जाता है, राउंड रॉबिन और बर्गर सिस्टम। इसको ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, League tournament को कहते हैं, क्या कहते हैं? Round robin tournament. Option number C correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा कहा जाता है कि श्री बर्गर वह पहले व्यक्ति थे जिन्होंने प्रतियोगिता की कल्पना की थी। किस प्रतियोगिता की कल्पना की थी? जिसे बर्गर सिस्टम भी कहा जाता है। तो दोस्तों बर्गर ने किस प्रतियोगिता की कल्पना की थी जिसकी, जिसको बर्गर सिस्टम भी बोला जाता है? तो League tournament की। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बर्गर ने इस सिस्टम की League tournament की कल्पना सबसे पहले किया था, इसलिए League tournament को बर्गर सिस्टम भी बोला जाता है। और जानी बर्गर थे कहाँ के? ये सर्बिया के शतरंज खिलाड़ी थे। इन्हीं के नाम पर League tournament को बर्गर सिस्टम बोला जाता है। और League tournament का एक और क्या नाम है? Roundrobin tournament. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Roundrobin tournament संबंधित है, किससे संबंधित है बेटा? लीग प्रतियोगिता से। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Roundrobin tournament में डबल लीग प्रकार के कुल मैचों की संख्या निकालने का सूत्र है। तो दोस्तों डबल लीग प्रकार के कुल मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र क्या है डबल लीग में? N N minus one, N N minus one होता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। यहीं पे आप दोस्तों पूछ देगा कि सिंगल लीग में मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है, तो N N minus one upon two हो जाएगा एंड डबल लीग में N N minus one. Next question है, League tournament में कुल कितने मैच खेले जाएंगे जब टीमों की संख्या दस होंगी? तो टीमों की संख्या दस होंगी तो League tournament में कितने मैच खेले जाएंगे दोस्तों? तो सबसे पहले आप देखेंगे कि League tournament में जब कोई नाम न दिया हो दोस्तों, जैसे न सिंगल बोला हो न डबल मिला हो, तो ऑप्शन के आधार पर रखेंगे। जैसे कि सिंगल लीग का सूत्र होता है ज्ञात करने का N N minus one upon two. तो यहाँ पे पूछा क्या है कि जब टीमों की संख्या दस है तो कितने मैच खेले जाएंगे, तो सूत्र होता है N N minus one upon two, यानी कि दस, दस माइनस वन अपान टू, यानी दस गुणे दस माइनस वन यानी नौ अपान टू, यानी दस नौ नब्बे अपान टू, और कितना हो जाएगा काटने पर पैंतालीस दूना नब्बे, यानी पैंतालीस मैच खेले जाएंगे यदि टीमों की संख्या दस है तो। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दस टीमों की डबल लीग प्रणाली द्वारा कुल कितने मैच खेले जाएंगे दोस्तों? जैसा कि डबल लीग का सूत्र होता है बस अपान टू रही रहेगा और सेम वही रहेगा एन एन माइनस वन, ये डबल लीग का हो जाएगा, N N minus one upon two single league का हो जाएगा। तो N N N N minus one क्या हो जाएगा, दस, दस माइनस वन यानी दस गुणे नौ यानी नब्बे, यानी कि कुल नब्बे मैच खेले जाएंगे डबल लीग के अनुसार। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांच टीमों के लीग फिक्सचर में कुल कितने मैच खेले जाएंगे? दोस्तों पांच टीमें हैं, सूत्र क्या होता है? N N minus one upon two, यानी पांच, पांच माइनस वन अपान टू, यानी पांच गुणे चार अपान टू, पांच चौका बीस अपान टू, दस दूना बीस, यानी कि कुल दस मैच खेले जाएंगे। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि लीग प्रतियोगिता में कुल कितने मैच खेले जाएंगे जब टीमों की संख्या आठ होगी? तो सूत्र क्या होता है दोस्तों? N N minus one upon two, यानी आठ, आठ माइनस वन अपान टू, यानी आठ गुणे सात अपान टू, आठ सत्ते छप्पन अपान टू, अट्ठाईस दूना छप्पन, कट किया जाएगा अट्ठाईस। कुल मैच कितने खेले जाएंगे दोस्तों? अट्ठाईस। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यदि लीग प्रतियोगिता में आठ टीमें भाग ले रही है तो कुल कितने मैच खेले जाएंगे? ये तो वही क्वेश्चन हो गया। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, अट्ठाईस मैच खेले जाएंगे। यह यूपीएलटी ग्रेड का दो हज़ार अठारह का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यदि सिंगल लीग प्रतियोगिता में सत्रह टीमें भाग ले रही है तो साइक्लिक विधि में चक्रों की संख्या क्या होगी? तो दोस्तों जब चक्रों की संख्या ज्ञात करने का यानी राउंड की संख्या ज्ञात करना है तो सूत्र क्या होता है कि यदि टीमों की संख्या सम होती है तो सूत्र होता है चक्र ज्ञात करने का एन माइनस वन। यदि चक्रों की टीमों की संख्या विषम होती है तो जितना संख्या होता है वही चक्र होता है, यानी कि चक्रों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र सम होने पर एन माइनस वन, विषम होने पर एन, यानी जितना कुल टीम होता है उतना ही चक्र होता है विषम संख्या होने पर। तो यहाँ पे सत्रह विषम संख्या है,
इसलिए चक्रों की संख्या भी सत्रह होगा।
यहाँ पे सत्रह नहीं दिया है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉम्बिनेशन Tournament में हम देख सकते हैं कहाँ दोस्तों? League tourna league cum knockout, league cum knockout. Combination tournament में क्या होता है दोस्तों? कॉम्बिनेशन Tournament जो होता है वह चार प्रकार का होता है। कौन से चार प्रकार का? नाक कम नॉकआउट, दूसरा नाक कम लीग, तीसरा लीग कम लीग, चौथा लीग कम नॉकआउट। यहाँ आप क्या पूछा है कि कॉम्बिनेशन Tournament में हम देख सकते हैं तो क्या देख सकते हैं? League cum knockout. Option number B यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लीग प्रतियोगिता में नियत तिथि यानी फिक्सचर की एक प्रक्रिया के रूप में किस विधि को सबसे आसान कहा जाता है? क्योंकि किसी भी टीम को कोई बाई नहीं दी जाती है और भाग लेने वाली टीमों की संख्या विषम या सम होने की कोई समस्या नहीं होती है। तो यह कौन सी विधि होती है दोस्तों? स्टेयर केस मेथड होता है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। जैसा कि दोस्तों लीग प्रतियोगिता या राउंड रॉबिन जिसे बर्गर सिस्टम भी बोला जाता है, ये दो प्रकार का होता है, सिंगल लीग और डबल लीग। सिंगल लीग में मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र N N minus one upon two, double league में मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र N N minus one. And दोस्तों लीग प्रतियोगिता में राउंड रॉबिन में फिक्सचर बनाने की तीन विधि होती है, cycle, tabular, staircase method. And दोस्तों इसमें लीग प्रतियोगिता में अंक देने की तीन विधियां होती हैं, British system, Canadian system and American method. Next question है दोस्तों, यदि किसी Knock-out tournament में 19 टीमें भाग ले रही हैं तो कितनी बाई दी जाएंगी? तो दोस्तों Knock-out tournament में बाई निकालने का सूत्र क्या होता है? 19 टीमें भाग ले रही हैं तो कितनी बाई दी जाएंगी बेटा? तो 19 का आप नेक्स्ट बाई निकालने का सूत्र होता है next power of two minus N. Next power of two कितना निकालेंगे, यानी कि 19 से ज्यादा संख्या जहां पे आएगी वहां पे आप रुक जाएंगे, यानी दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, यहाँ पे नहीं आया दूना बत्तीस, यहाँ पे जस्ट आपका 19 से ज्यादा आया यहाँ पे रुक जाएंगे। तो कितना हुआ, टू के पावर फाइव बराबर बत्तीस, बत्तीस में आप उन्नीस घटा देंगे कितना बचेगा दोस्तों, बत्तीस में उन्नीस घटाएंगे बचेगा तेरह, यानी कि कुल तेरह बाई दिया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक Knock-out tournament में भाग लेने वाले दलों की कुल संख्या यदि चौदह है तो फाइनल मैच को मिलाकर कितने, फाइनल मैच को मिलाकर खेले जाने वाले कुल मैचों की संख्या कितनी होगी? तो दोस्तों यहाँ पे मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है नॉकआउट में, एन माइनस वन, यानी कि चौदह माइनस वन यानी तेरह, कुल तेरह मैचें खेले जाएंगे फाइनल मैच होने तक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी नॉकआउट प्रतियोगिता में यदि टीमों की संख्या दस हो तो इसमें राउंड क्या होगा? तो नॉकआउट प्रतियोगिता में दस टीमें हैं तो राउंड क्या होगा दोस्तों? राउंड ज्ञात करने का सूत्र होता है नेक्स्ट पावर ऑफ टू, यानी जितना नेक्स्ट पावर ऑफ टू होगा वही उसका राउंड होगा। यानी दोस्तों दस टीमें हैं, दस का नेक्स्ट पावर ऑफ टू क्या होगा, तो दो दूना चार दूना आठ, यहाँ पे दस से अभी कम है, दूना सोलह, यानी कि जहां पे दस से ज्यादा आएगा वहीं पे आप नेक्स्ट पावर ऑफ टू जहां पे आ जाएगा वहीं पे रुक जाएंगे। यहाँ यानी कि दो की पावर फोर आ रहा है, यानी कि यहाँ पे चार आपका राउंड होगा। दस टीमें हैं तो चार राउंड होगा। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, यानी कि टू टू की पावर में जितना अंक होगा वही उसका राउंड होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेरह टीमों के नॉकआउट फिक्सचर में ऊपर के हाफ में कितनी टीमें होंगी? तो दोस्तों टीमों को नॉकआउट में टीमों को बांटने का सूत्र होता है, जब सम संख्या होता है तो एन अपान टू होता है, यानी कि जैसे छह टीमें हैं तो तीन तीन टीमें हो जाएंगी ऊपर नीचे। एंड जब टीमों की संख्या विषम होती है तो सूत्र होता है, जब सूत्र होता है ऊपरी हाफ में N plus one upon two और निचले हाफ में होता है N minus one upon two. यानी यहाँ पे ऊपर हाफ में पूछा है तो कितने टीमें हैं? तेरह। तेरह टीमें हैं तो तेरह माइनस तेरह प्लस वन अपान टू हो जाएगा, यानी चौदह प्लस टू यानी सात टीमें ऊपरी हाफ में रहेंगी। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये था Tournament से आए हुए सभी क्वेश्चंस। तो दोस्तों ये वेरी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो था आपके लिए। आई होप कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। एंड दोस्तों अब प्रमुख खेलों से जितने भी क्वेश्चंस आए हुए हैं उन सभी क्वेश्चंस को नेक्स्ट वीडियो में लगातार रखा जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, आपके लिए मैं डेली बेसिस से वीडियोज बना सकूं। एंड दोस्तों डेली बेसिस से बने रहिए जिससे आपका तैयारी बेहतर हो सके। तो दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।